नमस्कार आजस्थान से जुड़ रहे हैं विनोत पाठक जी अकसर हमारे चैनल पर आते हैं राजस्थान की अपडेट्स लेकर और राजस्थान में पिछले शो में जब हमने चर्चा की थी तो बात ये हुई थी कि दो बड़े इवेंट होंगे उसके बाद हम अगला शो करेगे और एक इवेंट था वसंदरा राजे का जनम दिन जो चार तारिक को धुमधाम से मनाया गया और सुनने माया है कि अभी भी मनाया जा रहा है और एक दूसरा कार्यकरम रविवार को हुआ जाट महाकुम्ब का जिसमें एक बार फिर ये आवाज उठाई गई जाटों के दुआरा कि इस बार सरकार किसी की भी बने लेकिन चीफ मिनिस्टर जाट समुदाय से होना चाहिए तो विनोच जी दोनों चीजों के बारे में अपडेट्स बताईए पहले वसंद्रा राजे के जनम दिन से शुरू करते हैं अमारी पिछली बार भी बात हुई थी कि वसंद्रा का ये जो जनम दिन है ये प्रीपॉंड हुआ और आजपा के उस दिन दो बड़े इवेंट थे और खास बात है कि पहले जो एनॉसमेंट हुआता हूँ वसंद्रा के जनम दिन का हुआ था उसके बाद बीजेपी ने जाजी कर रहे थे और उसका असर भी साल असर में दीखा और वैसे तो उनका दावा है कि एक लाज से ज्यादा की भीड़ती पर मीडिया कह रहा है कि अभी ठीक ठाकती पचीस से पचास अजार के बीच की कोई भीड रही हूँ तो बड़ा उत्सा में थी मैडम ने देखा कि इतनी भीड है तो थोड़ा भावूब भी हो गई और उन्होंने बड़ा जोड़दार भाशन दिया अनुमान चालीसा भी उन्होंने मंस से जो है वो पार्ट करवा दिया और वो जोश का कारण भी मुख्य रूप से भीड और जो भाश्पा के काफी सारे सांसत थे जैसे ब विधायक में तो कालीचन सर्राफ उनके खास विधायक है अजमेर से अनीता बदेल है वो थी दीपती महेश्वरी जो पहले किरण महेश्वरी इनकी बड़ी खास थी मिनिस्टर भी थी वसंदरा सरकार में उनकी बेटी जो अब रास्समन से विधायक है वो थी उसके लावा जैपुर में सांगानेजीर से आशोक लाहोटी यह थे और इनकी जो पूर अशोक परनामी वो थे ऐसे करके क्लंबी चोड़ी लेस्ट है जो विधायकों की ती और तूरू के जो विधायक है वो तो थे ही उसके लावा सांसद्य श्री गंगानगर से जो मेगवाल हैं वो थ पिछली बार बताया लिए पहुंचे थे इनके उसमें करकर पिछले साल पिछली बार इनको ने दावा किया था कि इस बार इनका कहना था कि 52 विधायक जो थे जो मौझूदा सरकार में हैं वो थे और उसके अलावा 118 पूर विधायक थे और पुछ लोग जो यहां और जो प्रोदर्शन हुआ जैपूर में उसमें यह बोला जा रहा है कि मात्रे 23 विधायक पहुंचे और कुछ लोग इस प्रोदर्शन में चेहरा दिखाया और वह भी साल असर चले में भी और उसमें उन्होंने सुबह से लेकर रात तक प्रोग्राम जो फिक्स थे और कल भी वह वही थी आगले दिन भी मलत चार के अलावा पांस तारी को भी वसंदरा राजे जो हो साले सब में रही वहीं उन्होंने पूजा पार्ट किया चार को अपने सुपुत्र के उन्होंने बकाइदा बाला जी के मंदिर में पूजा शुरू की हवन की एक हजार आठ उन्होंने बोला भी भाषण में किया होटिया हमने दी हैं तो पूरे जोश में थी पूरा ऐसा लग रहा था कि इलेक्शन मोर्ड में आ गई हैं तो उन्होंने एक तरीके से अपनी दा खावत इन सब लोगों को याद किया अटल वाजपई और मोधी और मोधी तो इस पीच से क्या संदेश निगला क्या उन्होंने संदेश हाई कमान को देने कोशिश की कुछ थोड़ा सब्सक्राइब देखे अपनी माता जी को उन्होंने याद किया उसके अलावा अपने भै मैं जो है मोधी जी के और नड्डा जी के मालगदर्शन में पार्टी को जो है राजिस्तान में आगे और हमें सरकार लानी है इनका मालगदर्शन मेरे साथ है तो वो एक बात जो पिछले काफी दिनों से ओठे थी कि साब ये सेंटर लिटर्शिप ने इग्नोर कर रखा है राजे के ऊपर कोई ध्यान नहीं है दोसा में जैसे बात आई कि साब मोधी जी ने देखा तक नहीं और इग्नोर किया तो ये एक संखेत इन्होंने बाकी जो जनता को और जो कैडर है बीजेपी को उसको कहीना कि एक ये कह सकते हैं थोड़ा सा वो भी भ्रहमित कर दिया उन कि ये जो है जबादा जी का नाव कौन नहीं लेगा अमीर नाम नहीं लेगा वह तो बहुत लंबे समय से उनके विकल्प के यह तलाश रहे हैं पिछले चुनाव से तो इन्हों ने जो है काफी मलब पब्लीक को अपने जो साशनकाल के काम थे उनको गिनाया सड़तों को गिनाया इन्हों कैसे किस तरीके से यहां बात करेंगे यह काफी डवलप कर दिया और आज काफी भी लगती है वहाँ पर अपनी सरकार के काम भी थे जो पॉलिटिकल जो इनके प्रतिद्वंदी है जो दौड में आप मान लीजिए जो बाकी चाहरे सपीश पुनिया और बी जो नेता है तो उनको पी एक तरीके से इन्होंने एक इशारा घीड के माध्यम से अपने सरकार के सुष्टाशन के माध्यम से और इनके सरकार की जो योजनाओं को इस सरकार ने कैसे नाम बतला उनके वो सारी चीज़ें गिनाते हुए और वहनुमान चालिस्ता भी नोने और बीचमों नोने बजरंग बली के नारे और यह सारी सारी चीज़े पब्लिक से लगवाई तो यह कह सकते हैं कि भाई यह अब पश्चिमी राजिस्तान के भी दोरे की खबरें कि वो निकल रही है मलब वो चूरू से आगे निकलेंगी और वहां का भी दोरा करेंग या उनकी चिट्टी पड़ी गई वसंद्रा राजे ने वहां भी संदेश दे दिया कि मैं जो है जाट घराने में मेरी शादी हुए मेरे बेटा जाट है तो वहां पे भी वह बला वुनों ने उसको भी भुना लिया है जाहट महाकुंब को भी अच्छा इसके बारे में जो वसंद्रा गुट से कोई सतीस पूनिया यह जो पार्टी के संगटन की तरफ से जो आयोजन था प्रदर्शन था कुछ एक दूसरे पर कुछ काउंटर रियक्शन्स आये हों नहीं देखे यह यह ऐसा कोई काउंटर नहीं हुआ पर एक काले वीडियो जरूर एक सोशल वीड देखेंगे मैं उसमें क्या कह सकती हूं यह तो उन से ही उनका मेटर है तो क्योंकि सतीश पुनिया जैपुर में थे प्रदेशन में थे शाम को फ्री होगे थे पर नहीं गए उनके जो कुणिया गुट के और नेता कह सकते हैं वह भी नहीं गए पर जो राजस्थान के तो उसको लेके थोड़ा सा तोरियां चड़ी हुई है बीजेपी संगठन में कि भाई जाना तक तो ठीकता पर है तो यह मैटर थोड़ा सा मुझे लगता अरुन सिंग जी के उपर भारी न पड़ जाए यह आप गए पिर रात को वसंद्रा जी ने खुद फोटो ट्विट करके वाई फाग खेलते हुए डांस करते वह एक तरफ तो प्रदर्शन चल रहा था और एक तरफ आप जो है उलास और खुशियां मनाने वाला वीडियो भी सामने आ रहा है फोटो सामने आ रहे हैं लेकिन इसमें मुझे एक बात मुझे लगती है कि जो प्रदर्शन वाली पहले से तहता यह तो बाद में फाइनल उप तो अरुन सिंग का जाना तो बाद में तैह हुआ यह तो क्या मुझे लग रहा है कि बीजेपी संगटन को लगा कि साब यह कुछ ज्यादा जो एक आ रहा है ना कि गुटों में बटी होई पार्टी देताओं में आप आपसी थ लानस का वीडियो और उसके थोड़ा सा काम भी गाड़ दिया है तो हाई कमान का तो यह रहता है कि हमें सबको साथ लेके चलना क्या हुआ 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 बस सबक्राइब कर चलना है और हाँ वह सही बात है तो इस इस बार मतलब यह है कि अच्छा खासा कारकरम उन्होंने कर सब्सक्राइब करते हुआ हर साल करते हुआ है बिल्कुल सही बाद रूटीन का तो यह अच्छा जाट माकूंब के बारे में बताईए जाट माकूंब का शोर काफी था पर जो वीडियो देखे आला कि घीड को लेके और क्या संख्याति इसको लेके तो कहीं कोई दावा मैंने ऐसा नहीं पड़ा पर आज एक खक्मार ने लिखाए कि लाकों लोग थे पर मुझे लगा नहीं पर यह था कि जो के लाज चौदरी क्रिशी राजे मंत्री हैं वो थे और यहां के चार-पांश मंत्री था इवें जो कोविंसिंग डोटासरा कॉंग्रेस के अध्यक्ष हैं वो थे आजपा के अध्यक्षा सतीश कुनिया वो थे आपके मुझाफण नगर से राकेश टिकैत आये हुए थे त स्टेडियम उसकी कैपेसिटी कोई 25-30,000 की है तो वह लग रहा था कि वहां लोग है तो जो पहले से बात थी कि सब हमें जो एक रामिश्वय डूडी है जो वह सुंद्रा सरकार के वक्त कॉंग्रेस के नेता प्रतिपक्ष थे उन्होंने जरूर यह बात बोली कि सब नंबर दो की एक बात उठी कि नंबर दो की कुरसी चाहिए मला ग्रह मंत्री की कुरसी मिलनी चाहिए और नोंने बोला कि मेरा नाम रामेश्वय डूडी है और मैं जो है कि एक शीष नित्र तुम मिलना चाहिए राजस्थाग में जाट कम्यूनिटी को जो अब तक नहीं मिला है तो यह पूर्जोर मांग तो यही थी कुछ लोगों ने समाजी कुरूपियों को लेके कुछ लोगों ने और भी बाते कहीं कि साब यह हमारे नेता जो है काग जी है इनको कोई भी चीज नहीं मिलती है अच्छा इसमें कोई बदाई बदाई एक कमी अनुमान बेनिवाल की जरूर इसमें खली कि वह इस वक्त सब्सक्राइब बढ़ते जाट नेता है और वह बजमे में नहीं थे इसका क्या मतलब हो है मुझे लग रहा है कि वह दिखाना चाहते हैं कि देखें साब मैं इनसे अलग हूँ क्योंकि सही बात एक जाजब है मलब एक मंच पर आके वह शायद यह जतारा नहीं चाहते कि कॉंग्रेस भी मैं इनके साथ भी हूँ बीजेपी के साथ भी हूँ वह अकेला चलके और जाटों में जो एक बोला कि मैं अकेला उन्होंने अटैक भी करते रहें इस बात को लेके कि सरकार के खिलाफ मैं अकेला लड़ रहा हूँ बीजेपी के खिलाफ केंदर में मैं अकेला लड़ रहा हूँ रशी कानून पे मैंने सरकार का साथ छोड़ दिया तो आप मेरा साथ दीजिए इन सब के साथ मैं आके मलब उस पेरी लड़ाई को कमजोर करने वाले यह एक श प्रस्ताव पास हुआ होगा तो उसमें ये जब मांगे उठाई गई तो क्या किसी कॉंग्रेस या किसी बीजेपी के नेता ने इस बारे में अपनी स्पीच में कोई ऐसा इशारा किया किया हम इस बात पर कंसीडर कर रहे हैं या हम आगे आपकी बात को बढ़ाएंगे आई कम सब्सक्राइब कर देंगे मलब पार्टी के बिहाफ पे किसी ने नहीं बोला कि यह हम अपनी पार्टी से दिलवाएंगे तो बाते मिलना चीए नेतर होना चीए वह सारी बाते हुई और उसके अलावा कुछ नहीं हुआ हाला कि जो युदुवीर सिंग एक जाट महासभा के नेता है उन्होंने तो यहां तक बोल दिया कि साब आपको विदान साब हमें ब लगना बदलवाने के लिए तो आप तो कुछ भी करवा सकते हैं हमने इसली नहीं भेजा तो मिल्की भोज बंद होना चाहिए अच्छी मांगें सब करना चाहिए कुरूती माल लिए उसको बालविवा बालविवा राज़िस्तान में आप जानते हैं कि काफी एक तरीके से कुरूती है बड़ी संख्या में बालविवा होते हैं यहाँ पे आज भी और बात उन्होंने दहेज की बोली की साफ दहेज पर मुझे लगता है कि कैसे मांग पूरी होगी समा सब्सक्राइब करते हैं कि आप क्या से सकते हैं कि जैसी ऐसियत से आगे बढ़ जाता है वो चीजे इसलिए थोड़ी सी अब यह इन सब बातों को लिए कि बाइस साल के बाद हम जमा हुए है और इतना बड़ा जलसा हुआ है तो चुनाव से पहले संदेश देने की कोशिश आले कि संख्याबल जो बता रहे हैं तो यह पचीस परसेंट तो मेरे साब से नहीं है बारा तेरा परसेंट के अनुमान है और जाती जनगंड़ना की बात लेकिन विधायक काफी चुने जाते हैं राजस्तान से इसमें कोई शक नहीं है तो रिप्रेजेंटेशन तो अच्छा है वैसा नहीं है जाटों का पर वो उन्होंने का है कि 27 परसेंट पूरा हमें जो है नौकलियों में दो आभी 21 परसेंट चल रहा है राजस्तान में तो यह पॉलिटिकल संदेश है सभी पार्टी को कि देखो अब हमारा भी सोचो और हम भी संख्या बल है अभी देखिए इससे पहले एक राजपूतों का उवता च्छत्रियों का उवता अब एक ध्रामणों का भी समेलन होने जा रहा है तो यह सारे के सारे जो है अपना चुना इस इन दोनों ही कारेक्रमों पर जिन पर हमने चर्चा की इसमें गैलो साब की कोई टिपड़ी नहीं देते हैं इवेन मैंने तो बसुंद्रा जी के साथ बताते हैं उनके बड़े मधूर संबंध है और ऐसी चर्चाएं भी रहती हैं कि दोनों नेपाद नेता जो की बात चलती है तो कोई प्रतिकरिया का सवाल ही नहीं था और जाटों को लेके भी आप जानते हैं कि जाटों में एक बड़ा वर्ग है जो गैलो साब के प्रती नाराजगी रखता है कि जब एक मौका आया था 98 में जब मदेड़ना जी को मुख्यमंतरी की कुरसी मिल सकती थी तो गैलो साब कुरसी पे आगे थे तो वो एक नाराजगी जाटों में गैलो साब को लेकर चलती है तो मुझे लगता है ऐसे मौके पे कुछ बोलके और और टेंशन पैदा नहीं करना चाहें तो हमने कुछ बोला भी इसको लेकर आखरी सवाल यह हनुमान बेनिवाल का थोड़ा सा मुद्दा रह गया हनुमान बेनिवाल को लेकर दो दिन से सोचल मीडिया बड़ा ट्रेंड है तो वो इसकी यह इसकी मतलब यह कहना चाहिए कि इसकी टाइमिंग को लेकर बड़ा चोका हुआ हूँ कि उधर जाटों का करेकरम हो रहा है अरुमान बेनिवाल को कि यूद्ट जो जाट है ना युवा जाट जो है एक दबंग वाली चवी है कुछ भी बोल देने माला वह ऐसे हैं कि आप उनसे यह उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि कुछ अभी अटपटा नहीं बोलेंगे वह कुछ भी बोल सकते हैं मनला वह मोदी जी से लेके वसंद्रा से किसी को कुछ भी बोल सकते मन से तो वह जब वह बोलते हैं तो इतनी तालियां बजती हैं उनके वीडियो बड़े शेयर होते हैं और आप देखें दो चीज़ें हैं उनकी एक तो संकट मोचन हनुमान बेनिवाल ट्रेंड किया टॉप ट्रेंड किया राजिस्तान में और सु कायदा क्विट करके जानकारी दीती कि मैं प्रदेश के बाहर हूं तो मैं नहीं आपाउंगा तो यह माना जा रहा था कि वह क्योंकि हो सकता है कि उस्तमांचनक तरीके से बुलाने वाली कोई बात हो चाहरे हो कि रैड कार्पेट बिचाया जाए या वह नहीं चाहते थे कि बीजेपी कॉंग्रेस के नेताओं के साथ मच साजा गिया जाए एक क्योंकि जाट नेता के साथ बुझे लगता हूं रहा है कि मैं बड़ा जाटनेता हूं तो वो तो उन्होंने अपनी रहा है वह काफी दिनों से लग्सक्ण यह होई है उनका तो दिखाने का मकसद यही है कि आप ठीक है आप जाटों के नेता हैं लेकिन जब जन परतिनेतित की बात आती है तो उनका लीडर में हो राजिस्थान में और आप देखें यह जो जाट मांकूं भी हुआ है अगर किसी को सही रूप से इसका फाइदा होगा ना अगर ज पढ़ेंगे अनुमान वैदिवाल को वो क्यों कैसे जाट में पॉप्लारिटी उनकी जादा है जाट उनको अपना नेता मनने लगे आपका कहने का मतलब यह है कि कुछ भी हो लेकिन वोट वोट नहीं मिलेगी वोट जो है उनके चांसे जो यूथ है जो भीड आई थी आप मानिये उनकी फैन फॉलेंग इतनी इस वक्त तेजी से बढ़ रही है जाटो में तो अगर वोटो की बात आएगी और अगर ऐसा इंफ्लूएंस प्रोग्राम के थ्रू होगा तो आप मानिये कि क्योंकि बाकी नेताओं ने तो उस तरीके से भाशन दिया ही नहीं था हरी इस सब्सक्राइब की और अशोगहलो जो है उनको भी टार्गेट किया पर बाकी नेता ने तो बड़ा लॉलीपॉप टाइप की बाते कि यहां सब समाज का इसका उसका पर असली मुद्दा तो हमवान बेनी वाले जो कह रहें कि सब मैं मैं ही हूँ और मैं ही सब दिला सकता हू हाँ फिर वो एक सांसाद है केंदर में पारलेमेंट में बोलते हैं बात उठाते हैं और बड़े तकरी हैं रात रात को सबाय होती हैं दो दो बजे तक बलाब भी स्खेतर में पश्चिमी राजिस्तान में दो दो तीन तीन बजे तक और जहां जाते हैं बड़ा मजमा होते हैं और उनके बाशनों को सुनना चाहते हैं सोचल मीडिया पर भी आप देखेंगे अक्सार तो उनको लेके काफी सारे चलते हैं चलिए अपडेट्स के लिए धन्यवाद विनोच जी आप से बात होती रहेगी आप आपडेट्स हमारे लिए लाते रहिए देखते हैं नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को प्रेस करें